हेलो इन्वेस्टर्स, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को रेलवे सेक्टर की एक काफी जानी मानी, काफी दिग्गज कंपनी और L&T Ltd के साथ में टोटल में 10 ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे stock bonus, stock split and dividend announce कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आ जाते हैं एकदम लेटेस्ट अनाउंसमेंट के साथ में स्टार्ट करते हैं। तो इस कंपनी का नाम है India motor parts and accessories limited. आज के ट्रेडिंग सेशन में कंपनी का जो शेयर है लगभग एक परसेंट की तेजी हमें दिखाता हुआ देखने को मिला और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था वन थाउजेंड रुपीस का था। अगर India motor parts and accessories limited के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इस कंपनी ने यहां पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है एटीन रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में अठारह रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। अब अगर आप डिविडेंड वैल्यू को कंपनी के करंट शेयर प्राइस के साथ में कंपेयर करेंगे आपको खुद ब खुद पता लग जाएगा काफी ज्यादा शानदार डिविडेंड अनाउंस किया गया है। और इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो फिफ्टींथ ऑफ जुलाई यानी कि पंद्रह जुलाई की रहने वाली है। और वहीं जो डिविडेंड की पेमेंट डेट है वो रहेगी ट्वेंटी सेकेंड ऑफ अगस्त की, यानी कि बाईस अगस्त या फिर उससे पहले आपके बैंक अकाउंट के अंदर में जो भी डिविडेंड का टोटल अमाउंट है वो क्रेडिट कर दिया जाएगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है सेंचुरी एनका लिमिटेड। इस कंपनी के शेयर के अंदर में आज के ट्रेडिंग सेशन पे पॉइंट सिक्स परसेंट का एक अपसाइड मोमेंटम हमें देखने को मिला और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था सिक्स हंड्रेड एंड फाइव रुपीस का था। अब अगर कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो सेंचुरी एनका ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है टेन रुपीस का। डेफिनेटली ये डिविडेंड भी काफी अच्छा है अगर आप कंपनी के शेयर प्राइस के साथ में कंपेयर करेंगे इसे। और वहीं बात करें डिविडेंड को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट की तो वो अभी अपकमिंग में है। जैसी अनाउंसमेंट आ जाएगा मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है संवर्धना मदरसन इंटरनेशनल लिमिटेड। आज के ट्रेडिंग सेशन में इस कंपनी के शेयर पे हमें लगभग डेढ़ परसेंट की तेजी देखने को मिली और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी नाइन रुपीस का था। अगर कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो संवर्धना मदरसन इंटरनेशनल ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है जीरो पॉइंट एट जीरो रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में अस्सी पैसे का ही डिविडेंड दिया जाएगा। अब डिविडेंड वैल्यू इतना ज्यादा अच्छा नहीं है, बाकी इसको देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट भी अभी फिलहाल अपकमिंग में है, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बिकॉज जैसी एक्स डेट्स और रिकॉर्ड डेट्स आ जाएंगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है दावनगेरे शुगर कंपनी लिमिटेड। इस कंपनी के शेयर के ऊपर में आज के ट्रेडिंग सेशन पे लगभग पॉइंट सेवन परसेंट का एक करेक्शन हमें देखने को मिला और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था नाइंटी नाइन रुपीस का था।
कंपनी की अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो दावनगेरे शुगर कंपनी ने जो है यहाँ पे stock split अनाउंस करके रखा है वन इस टू टेन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो वो टोटल में दस शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। चाहे फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हो, आप लोगों का हर एक शेयर यहाँ पे दस दस शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। और अब फाइनली कंपनी ने जो है stock split को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट भी अनाउंस कर दी है, जो कि थर्टी फर्स्ट ऑफ मे यानी कि इकतीस मई की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है जी एम ब्रूवरीज लिमिटेड। आज के ट्रेडिंग सेशन में इस कंपनी के शेयर के ऊपर में हमें साढ़े तीन परसेंट से ज्यादा की तेजी देखने को मिली है, जो कि डेफिनेटली एक ही ट्रेडिंग सेशन के हिसाब से एक काफी बढ़िया मोमेंटम है। कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था सेवन हंड्रेड एंड एटी रुपीस का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो जी एम ब्रूवरीज लिमिटेड ने जो है यहाँ पे stock bonus अनाउंस करके रखा है वन इस टू फोर के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी के चार शेयर्स हैं तो यहाँ पे आपको एक शेयर एज अ Bonus मिलेगा। फिर चाहे बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हो, आप लोगों को आपके हर चार शेयर्स के ऊपर में एक शेयर का Bonus दिया जाएगा। एंड इस Bonus को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है फाइनली कंपनी ने अनाउंस कर दी है, जो कि ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मे यानी कि 25 मई की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो ये वही रेलवे सेक्टर की काफी जानी मानी और काफी दिग्गज कंपनी है जिसकी बात मैंने स्टार्टिंग में करी थी। कंपनी का नाम है I R F C यानी कि Indian railway finance corporation. Indian railways finance corporation के शेयर के ऊपर में आज के ट्रेडिंग सेशन पे हमें सात परसेंट से भी ज्यादा की तेजी देखने को मिली, जो कि डेफिनेटली एक ही ट्रेडिंग सेशन के हिसाब से एक काफी ज्यादा बढ़िया मोमेंटम है। और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था वन हंड्रेड एंड सिक्सटी नाइन रुपीस का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इंडियन रेलवेज फाइनेंस कॉर्पोरेशन ने जो है यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दी है ट्वेंटियथ ऑफ मे को। ये जो 20 मई को बोर्ड मीटिंग होने जा रही है, इसका जो पर्पस है वो डिविडेंड और साथ ही साथ में क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स को लेकर के रहने वाला है। अब एक चीज मैं आपको एकदम क्लियरली बता देता हूं, वैसे तो आपको दोनों चीजों के ऊपर में नजर रखनी है, डिविडेंड पे भी और साथ ही साथ में क्वार्टर फोर रिजल्ट्स पे भी। अब डिविडेंड तो चलिए, जो कंपनी की डिविडेंड हिस्ट्री है उसके अकॉर्डिंगली अगर हमें एवरेज भी आता हुआ देखने को मिल गया, यानी कि कंपनी पास्ट में जितना भी डिविडेंड अपने इन्वेस्टर्स को देती आ रही है उतना ही डिविडेंड कंपनी अनाउंस कर दे, बेशक ज्यादा डिविडेंड अनाउंस ना करे, बट जो मेन चीज है वो है कंपनी के क्वार्टर फोर रिजल्ट्स। Because अगर, अगर हमें क्वार्टर फोर रिजल्ट्स के अंदर में ईयर ऑन ईयर बेसिस पे एक अच्छा ग्रोथ देखने को मिल गया तो definitely Indian railways finance corporation का जो शेयर है इसके अंदर हमें काफी मैसिव रैली देखने को मिल सकती है। Because ये जो गवर्नमेंट बैक्ड कंपनीज होती हैं या फिर मोनोपोली कंपनीज होती हैं, इनके ऊपर में डिविडेंड नहीं देखा जाता। मेन चीज देखी जाती है कंपनी ग्रो कितना कर रही है, बेसिकली कंपनी का नेट प्रॉफिट कितना ग्रो होता हुआ देखने को मिल रहा है।
एंड इसी बेसिस पे फिर आपको कंपनी के शेयर पे फर्दर एक अपसाइड मोमेंटम देखने को मिलेगा। तो मेन फोकस आपका कंपनी के क्वार्टर फोर रिजल्ट्स पे रखिएगा। ईयर ऑन ईयर बेसिस पे एक अच्छा ग्रोथ अगर कंपनी डिलीवर कर पाती है अपने नेट प्रॉफिट के अंदर तो डेफिनेटली कंपनी के शेयर पे आपको एक मैसिव रैली देखने को मिल जाएगी। तो अभी से इंडियन रेलवेज फाइनेंस कॉर्पोरेशन के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा और 20 मई के दिन इस कंपनी के शेयर के ऊपर में खास आपकी नजर बना करके रखिएगा। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है L&T Ltd. आज की ट्रेडिंग सेशन में L&T का जो शेयर है ऑलमोस्ट हमें फ्लैट क्लोज होता हुआ देखने को मिला है। टू बी प्रिसाइज 0.19% के एक छोटे से करेक्शन के साथ में क्लोज हुआ और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था 3454 रुपीस का था। अब L&T Ltd की तरफ से एक काफी बड़ी अपडेट आ रही है। बेसिकली यहाँ पे ईटी नाउ करके एक काफी जाना माना बिजनेस एनालिस्ट है and I am damn sure आप लोगों ने ईटी नाउ का नाम डेफिनेटली सुना होगा। ईटी नाउ की जो टीम है इसके अंदर काफी जाने माने रिसर्च एनालिस्ट और टेक्निकल एनालिस्ट मौजूद हैं। अब ईटी नाउ ने जो है L&T Ltd के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और यहाँ पे जो टारगेट प्राइस दिया गया है वो 3600 रुपीस का दिया है। तो लगभग 3454 रुपीस से लेकर के 3600 रुपीस यानी कि 3600 रुपए तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे ईटी नाउ एक्सपेक्ट करके चल रहा है L&T Ltd के शेयर के अंदर में। अब अगर सीधी बात करें, कंपनी की बात करें, no doubt L&T Limited fundamentally financially काफी स्ट्रांग है, इंडिया की टॉप मोस्ट कंपनीज में से एक है और साथ ही साथ में जब भी इंडिया की ब्लू चिप कंपनीज के स्टॉक्स की बात करी जाती है, L&T Ltd ऐसी कंपनी है जिसका नाम डेफिनेटली आपको आता हुआ देखने को मिलता है। तो एज सच कंपनी के अंदर में कोई प्रॉब्लम नहीं है, कंपनी काफी ज्यादा स्ट्रांग है। एंड ये जो 3600 रुपीस का टारगेट है, वैसे तो शॉर्ट टर्म का टारगेट बनता है, but due to market uncertainty ये आपका ज्यादा से ज्यादा मिड टर्म तक एक्सटेंड हो सकता है। मैं पर्सनली आपको ये सजेस्ट करूंगा, अगर आप एटलीस्ट आपका मिड टर्म तक का व्यू रख सकते हैं तब आप L&T Ltd के शेयर को परचेस कीजिए। ये जो 3600 रुपीस का टारगेट है आपको काफी इजीली अचीव होता हुआ देखने को मिल जाएगा। और ज़रूर से L&T Ltd के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा। और इसके अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो उस पर्टिकुलर शेयर को आपको उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। बाकी इस वीडियो के अंदर में इतना ही। यही 10 स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because फिनो मीडिया के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.